लेकिन हो सकता है कि लेफटनेंट सिंग का स्क्वार्ड वहां कैद हो एक टेंट लाल टेन की रोशनी में चमक रहा है ये तलाश शुरू करने के लिए एक अच्छी जगा हो सकती है उस छोटे से टेंट की तंग जगयों में एक साइट टेबल, एस्ट्वे, एक जलती हुई सिगरेट और कुछ बकसों के उपर गैस वाली लाल टेन रखी थी पर सबसे ज़रूरी था एक कैदी जो रसियों से बंधा हुआ था लेटनेंट सिंग की डुकडी का सबसे कम उम्र का जवान, जिसे इतनी बुरी तरह पीटा गया, के उसका चहरा काला और नीला पड़ गया उसमें शायद थोड़ा होश बाकी था सर, उन्होंने तुसरों को बंधी बना दिया रवी ने कहा रिपोर्ट बाद में फॉजी, पहले तुम्हें छुडाना होगा नहीं सर, दुसरों को आपकी मुझ से ज़्यादा जरूत है मैं किसी को पीछे नहीं छोड़ता फॉजी लेटनेंट सिंग, रवी के पैरों से रसी खोलने लगते हैं देर हो गई सर, पीछे देखिए एक दुश्मन सिपाही टेंट में आता है और लेटनेंट सिंग को पीछे से पकड़ लेता है टेंट में उनके बीच संग घर्ष होता है और बगसे गिर जाते हैं बगसों पर रखी लाल टेन गिर कर टूट जाती है और उससे गैस निकलने की आवाज के साथ हवा में बगभू फैल जाती है रवी निकलो यहां से लेटनेंट सिंग रवी को खोलना चाहते हैं पर देखते हैं कि वो बेहोश है रवी कोई प्रतिक्रिया नहीं लेटनेंट सिंग लड़ रहे थे पर जवान तब तक बुरी तरह बेहोश हो गया था लेटनेंट सिंग उस जलते टेंट से बच निकले नहीं सर्य दूसरों को आपकी मुझ से ज़ादा ज़रूत है रवी की ये शब्द लेटनेंट सिंग के कानों में गूंज रहे थे